दिल्ली में कल प्लेन क्राश में जवानों और इंजीनियर्स को दिल्ली के सब्धर जंगा एपोर्ट पर स्वधांज़ी दी गए ग्री मंत्री राजणाज सिंग और ग्री राजज़ मंत्री किरंडी जीजू फुद मौचूद रहे दो पाइलिट के साथ कल आठ इंजीनियर्स प्लेन क्राश में मारे गए थे राजनाज सिंग ने व्रत जवानों के परिजनों से भुलाकार गए दिल्ली में हुए BSF के विमान हाज़सी की जान चार सदस्य कमेटी करेगी इस कमेटी की अधिक्ष्टा एरक्राफ्ट एक्सिडन्ट इन्वेस्टिकेशन ब्यॉरों को एक अधिकारी करेंगे राची जा रहे इस सुपरकिंग विमान के सभी दस सवार मारे गए थे दिली में मंगलवार को BSF के प्लेन क्राश मामली में नया खुलासा हुआ है इसी खबरे हैं कि उड़ान के ठीक पहले विमान का पालेट बदला गया BSF के किसी अधिकारी के कहने पर एक सीनियर पालेट की जगहा दो जूनियर पालेट से बीपी भट और राजेश शिवरेन की ड्यूटी प्लेन में लगाई गई थी कॉंग्रेस उपादियक्ष राहूल गांदी आज अपने संसद्यक शेत्र अमेठी के दो दिन के दोरे पर रहेंगे राहूल गांदी लखनाओ पहुच गए हैं जहां से वो अमेठी रवाना होंगे दोरे के पहले दिन राहूल गांदी मुसाफिर खाना के एच इंटर कॉलेज में नवनर्वाचित, ग्राम प्रधानों और पंचात अध्यक्षों के साथ बैठा करेंगे राहूल अपने दोरे के दूसरे दिन गुरुबार को मुशी गंच गेस्ट हाउस में कारे करता हूँ और पार्टी नेताओं के साथ मुलाकात करेंगे संगठन के कारेंव पर चर्चा भी करेंगे पियम मोदी आज से दो दिन की रूस यात्रा पर जा रहे हैं यात्रा में न्यूक्लियर अनर्जी, डिफेंस, हाइड्रोकार्बन और साजा कारुबार को लेकर समझोते हो सकते हैं मोदी और राशपती व्लादमिर के बीच सीरिया के हालात और आतंफात को लेकर भी बातचीत हो सकती है आज संसत के शीट सत्र का आखरी दिन है आज लोग सभा में बैक रप्शी कोर्ट बिल और महंगाई पर बहस होगी तो राज़सभा में विसल ब्लोर्स प्रोटेक्शन बिल 2015 में पेश किया जाएगा नया जुविनायल जस्टिस बिल संसत से पास हो गया है और राशपती के दसकत के बाद जब ये कानूद बन जाएगा तो जगन्य जुर्म के मामले में 16-18 साल की उम्र के नाबाली को व्यस्ट माना जाएगा नरभया के मातापिटा ने जुविनायल जस्टिस बिल पास होने का स्वागत किया है राजस ब्ल पास होते समय नरभया के मातापिटा भी राजस सभा में ही मौचूथ है दिली के सेम अर्विन के जिवाल ने पीएम मोधी पर जेटली को बचाने के लिए सीबियाई रेट कराने का रोप लगाया और पीएम कर सीफा मांगा प्रदीप कुमार नाम के एक वखील ने तीस हजारी कौर्ट में दायर याचिका में देश ड्रो और मानहानी के तहट के जिवाल पर केस चलाने की मांग की है इस मामले पर पहले सुनवाई चार जनवदी दोजार सोलह को होगी आम आद्मी पार्टी आज कते डीडी स्टीय घोटाले में शामिल केंड्रिय वितमंत्री अरुन जेटली के घर के बाहर प्रदशन करेगी पिये मोदी ने भी खुल कर जेटली का बचाफ किया है मंगलबार को दिली विधान सभा का एक दिन का विशेश सत्र इसी के लिए बुलाए गया था ये एक सदस्य आयोग डीडी स्टीय में हुए आफकत्त आर्थिक घोटाले की जाच करेगा दिली एंड दिस्ट्रिक्स प्रिक्ट एसोसियेशन बीज़पी सांसत किर्थियाजाद के खिलाफ कानूनी कारवाई कर सकता है डीडी सीय के ट्रेजरर रविंदर मंचंदा के मताबिक किर्थियाजाद ने खलत आरोप लगाए हैं और उनके खिलाफ मानहानी का मुकदमा दायर किया जा सकता है मंचंदा ने कहा कि डीडी सीय पहले ही अपने सभी डॉक्मेंट्स और खर्चों की लीटेल दे चुका है कीर्थियाजाद ने 20 दिसम्बर को प्रेस कॉंफरेंस करके डीडी सीय में कथिद घोटाले कारुप लगाया था बीज़पी सानसाद कीर्थियाजाद पर वितमंत्री अरुन जेटली का खिलाफ कथिद डीडी सीय घोटाले मामले में बयानबाजी के लिए बीज़पी कारवाई कर सकती है कीर्थियाजाद के ट्वीटर हैंडल से जेटली के नपुनसक शब्द का इस्तिमाल किया गया जेटली के ओर से दायर मानहानी के मुकदमे में सीय मार्विन केजरिवाल और आमादी पार्टी के पांच नेताओं को नोटिस जारी किया है जेटली ने मानहानी का मुकदमा कर केजरिवाल, संजे सिंग, कुमार वश्वास, रागुफ चढधा, आशुतोष और दीपक वाचपई से 10 करोड रुपए का हरजाना मांगा है आप नेताओं को जवाब देने के लिए 3 हफ़ते का बग दिया गया है अब मामले की अग्वी सुनवाई पांच परवरी को कथिद डीडी सीय घुटाले को लेकर आपके निशाने पर आए वितमंत्री आरुण जेटली का पूर्फ प्रिकेटर सौर्फ गामुली ने बचाप किया और उन्हें कहा कि आरुप कुछ भी लगा जा सकते हैं लेकिन सच सामने आएगा सीबियाई ने एपी एफो अधिकारी संजकुमार पर आए से अधिक संपत्ती के आरुप में केस दर्ज किया है संजकुमार के साथ ठीकानों पर सीबियाई ने चापा मारा दिल्ली, मुंबई, बैंगलूरू और पट्ता में ये चापे मारे गए सीबियाई को दो लॉकर से 20 करोर रुपाय की संपत्ती के कागजात मिले आए कल गोटाला मामले में दिल्ली की पटियाला हाउस कौर्ट में कबिनेट मंत्री प्रकाश जावरेकर और हन्सराज अहीर को नोटिस जारी किया है प्रकाश इंडस्ट्री मामले में कॉर्ट ने ये नोटिस जारी कर इन है आठ एपरल को पेश होने का आदेश दिया कॉर्ट ने पिछली सुनवाई के दुरान सीविसी संजे अगरवाल को नोटिस जारी कर पेश होने का निर्देश दिया था कॉर्ट के आदेश पर कॉर्ट में पेश होए अगरवाल से पूछा था कि किसकी शिकाहत पर सीवियाई ने फाई आर दश की थी आदेवर डौन दाओद इब्राहिम की कार को निलामी में खरीदने वाले धर्न गुरू चक्रपानी आज उसे जला देगे गाजियाबाद के इंदरापूरम में इसे वो आज करीब एक विचे जलाएंगे और इंडिया हिंदू महासभाकार आश्री अधक्ष होने का दावा करने वाले चक्रपानी का कहना है कि कार को जलाना सांकेतिक रूप से आतकबार को जलाना हर्याना की 21 जिला परिश्दों के लिए नामानकन पत्रु दाखिल करने की प्रक्रिया आज से शुरू होगी 29 जिसंबर तक परचे भरे जा सकेंगे अगले महीने की 10, 17 और 24 तारिखों को वोट पड़ेगे केंडिय वित और सूशना प्रसार और मंत्री आरुन जेटली आज भारत सरकार का 2016 का का कालेंडर जारी करेंगे ये कारिकरम नाशनल मीडिया सेंटर ने होगा जहां सूशना प्रसार और राज़मेंट्री राजवर्गन सिंग्राथ और भी मोजोध मेंगे भारत के पहले पूरी तरह से देशी वार्शिप आईनस गोदावरी को 32 साल की सेवा के बाद आज मुंबई में डी कमिशन किया जाएगा तीन दशक के दोरान आईनस गोदावरी को नेवी के ऑपरेशन जुपिटर, ऑपरेशन शील्ड और ऑपरेशन बॉल्स्टर जैसे मेहतोपून अभ्यानों में शामिल किया गया था रेलवे ने IIT मदरास, IIT कानपूर और IIT रूर्की से रेलवे रुसर्च सेंटर खोलने का करार किया है पीएम मोदी ने अपने चुनावी वादे में रेल उनिवर्सिटी खोलने की बात कही थी ऐसे में रेलवे के एक शित्र मेरे सर्च को लेकर ये बड़ा कदम माना जा रहा है बिहार के पूर्मुके मंत्रे जुतनरा माजी का नाती और दामात गिरफतार हुए माजी के नाती विक्की की 25 साल की पत्मी सोनी देवी की हत्या के आरोप में गिरफतारिया हुई है एक लाव गवाही देने वाला एहम गवार राहुल सचान 25 नवंबर के बाद से लखना उसे गाइब है यौन उत्पीरन के सी मामले में आसाराम सलाखों के पीछे हैं इसे में अब सवाल उठ रहे हैं कि आखर राहुल सचान की गुमशुदगी का राज क्या है और इसके पीछे किस का हाथ है यूपी में नए लोकायुत की निव्क्ती को लेकर विबाद बरता जा रहा है याचिका में मांग की गई है कि जस्टिस विरेंदर सिंग के बदे सभी पक्षों की सहमती से नए लोकायूट का चैन क्या जाए इससे पहले यूपी में नए लोकायूट की न्यूपी पर रुपिर सुप्रिम कॉर्ट रोक लगा चुका है न्यूपी को लेकर मामले पर अगली सुनवाई चार जैन्वरी को होगी लोकायूट के पदपर जस्टिस विरेंदर सिंग को 19 दिसंबर को शपत लेनी थी उत्राखन में लोकायूट की न्यूपी नहीं होने पर विपक्ष की बीज़ेपी सरकार ने एक बार फिर हरिश्रावत सरकार पर हमला बोला बीज़ेपी का रोप है सरकार की मंशाब रश्चाचार करने की है इसलिए लोकायाग नहीं ला रही है राज्य में लोकाइफ लागों हो जाए तो कॉंग्रेस ही सबसे ज़्यादा जेल में नजर आएगी। आगरा पुलिस ने बड़ी कामियाबी हासिल करते हुए हरेंद्रुराना गैंक के शाप शूटर राहूल फॉजी को दिफ्तार के लिया। राहूल फॉजी के पास सेग एस्यूवी गाड़ी तमंचा और काफी मात्रा में चरस बरामती। शाप शूटर राहूल फॉजी का सहारन में हत्या के गबाहों को बाने का प्लान था लेकिन फुलिस ने पहले ही उसे धर्दबोशा। राहूल फॉजी 15 दिसम्बर को जेल से रहा हुआ था और बताया जा रहा है राहूल जेल से हत्या के सुपारी लेकर आए थी। उत्रप्रदेश में कोरे का कोराम भी देखने को मिल रहा है। उत्रप्रदेश के मतुरा और आगरा में कल कोरे के कारण आक्सिडेंट की खबर आई थी। अथुरा के यमुना एक्स्प्रेस वेपर करीब एक दरजन गाड़ियां आपस में फिर गए इस हाथसे में 26 लोग घाल हो गए वहीं आगरा में कोरे के कारण कई गाड़ियों की टक्तर हो गई जिसमें एक दरजन लोग घाल हुए एक शक्स की मौत्वीस में। ठंड का असर पंजाब में भी देखने को मिल रहा है। देश में पढ़ रही धन से नासिफ इंसान परेशान विलकी से जानवर भी वेहाल एंदा बात के चलिया। में जानवरों को उस सर्दी से बचाने के लिए खास इंतिजान किये गए उनके लिए पिंजरों में धास बिचाई गई है वहीं को जानवरों के पिंजरों में हैवी बल्ग लगाए गए है ताकि जानवरों का इस सर्दी के मौसम में बचाव हो सके राजधानी में दिल्ली पुलिस और बदमाशों के बीच गोलियां चली हैं रात दो बुजे के आसपास पुलिस PCR वायन को टक्कर मार कर एक संदीक कार भाग गई बदमाशों का पीछा करके पुलिस ने सीरमपुर में कार को टक्कर मार कर रोका कार में बैठे एक बदमाश को पुलिस ने पकड़ लिया तीन फरार दिल्ली सरकार ने और इवन फॉर्मुले के 15 दिनों के ट्रायल के लिए प्राइवट स्कूल्स को अपनी बस से ही DTC के साथ रिजिस्टर कराने को कहा है ट्रायल के शुरुवात एक जैन्वरी से हो रही है एक से लेकर पंदरा जैन्वरी तक दिल्ली के सारे स्कूल्स बंद रहेंगे और स्कूल बसों का इस्तिमाद DTC करेगी दिल्ली के स्कूल जाने वाले बच्चों में से 21 प्रतिशत के फेफरों की हालत खराब है हील फाउंडेशन के ब्रेथ ब्लू 2015 कैंपेन में दिल्ली, कोलकाता, मुंबई और बैंगलूरु के 2000 बच्चों के फेफरों की जाज के बाद ये रिपोर्ट सामय आई है हाला कि केंद्रिय स्वासमंत्री जेपी नडड़ा के मुतावी के रिपोर्ट सरकार को नहीं सौपी गई है और इसकी जाज स्वासम विभा गया सेंट्रल पल्यूशन कंट्रोल बोर्ने की है मुंबई के हिमा उपाधिया मॉर्डर केस में पुलिस ने हिमा के पती चिंतन उपाधिया को गिरफतार किया पुलिस को कौट से चिंतन की एक जन्वरी तक की रिमान भी मिल गई है चिंतन को सुमवा रात पुष्टा आज के बाद हत्या की साधिश रचने और सुबूत नष्ट करने के आरोप में गिरफतार किया देरा दिसंबर को मुंबई के कांधी वली में एक नाले से हिमा और उनके वकील हरिश भंबानी का शब मुला महाराश्र सदन घोटाले में प्रवर्तनी देशाले ने एनसीपी नेता शगन भुझबल की प्रापटी सीज कर दी है इडी ने मुंबई के बांधरा और सांता क्रूज में भुझबल की दो प्रापटी सीज की हैं जिनकी कीमत करीब 110 करोड बताए जा रहे है बुझबल पर दिली में महाराश्र सदन के निर्मान में नियमों को ताक पर रखकर करीबियों को कॉन्ट्राक देने कारोप है आरोपो के मताबिक सदन के निर्मान की लागत 52 करोड से बढ़कर 152 करोड पहुँच गई थी माराज सेदन के निर्मान के वक्त छगन बुजबन माराज के PWD मंत्री थे मुंबई की विशेश मकोका कॉर्ट में पत्रकार जेडे मर्रकेस में गैंग्स्टर छोटा राजन की पेशी के लिए वारंट जारी किया है कॉर्ट में तिहार जेल अधिकारियों को 7 जन्वरी को मुंबई की मकोका कॉर्ट में राजन की पेशी करने को कहा कॉर्ट चाहती है कि जेडे मर्रकेस के बाकी आरोपियों के साथ ही छोटा राजन का भी ट्राय चले मुंबई के मालवणी से 16 दिसमबर को गायब हुए वाज़च शेक नाम के शक्स को महाराश एटीयस ने पुने में ढून लिया मालवणी पुलिस ने पूश्ताच के बाद वाज़च को छोड़ दिया है लेकिन सुरक्षा एगंसिया अभी भी जाच कर रही है पुलिस ने नहीं बताया कि वाज़च आईस आईस में शामिल होने गया था या नहीं वहीं परिवार वालों ने सिंकार किया सेंट्रोन रेल्वे ने भीड़वार के चलते ट्रेन हाट सो को रोपने के लिए डिबो की सीटों में बदलाब किया है महराश्र के बुल्धाना में एक किसान ने बैंक से कर्ज ना मिलने पर नराज होकर शोले स्टाइल में आंदोलन किया महकर गाउं के रहने वाले पवन घामने ने दो साल पहले सेंट्रल बैंक से कर्ज मांगा था पहले तो मन्जूर हो गया था लेकिन बाद में बैंक मेनेजर ने पवन के खिलाब अपराधिक मामला होने की बात कहेकर रोन ठारिच गया। अब नाराज होकर पवन तैसील कार्याले के पास के एक टावर पर चड़ गया। करज मन्जूर होने तक नीचे नहीं उतरने की धम की दिए। जे ए पार्टिल कमेंटी की सिफारशों के अधार पर होगी जिन्हों ने इस मामले की जाच की थी। के वर्तक नगर सुसाइटी में अजगर आने से हंगाम मच गया। अबर मिलते ही पुलिस की टीम वन विभाक याधिकारियों के साथ मौकिये पर पहुची और अजगर को पकड़ा गया। अजगर बिमार था उस एलाज के लिए पशुची के साले में भरती कराया गया है। ठीक होने के बाद अजगर को यहूर के जंगल में छोड़ दिया जाएगा। मुंबाई के पास अंबरनाथ रेलवे स्टेशन पर रेल मुसाफिरों को जागरू करने के लिए नोकी कोशिश की गई। शक्स यमराज के भेस में स्टेशन आया, मुसाफिरों को फुट बोट पर ना लटकने, स्टन्ट नहीं करने और पट्रियां क्रॉस नहीं करने की सलभाती। ये कारेक्रम दिली के होटल इंपीजिट में होगा। इ-कॉमर्स कामपनियों के FDI नियमो की उलंगन की जाँच कर रही एंफॉरमस डारेक्टरिट ने 6 कामपनियों के खिलाप जाँच पूरी कर ली है। जानकारी के मुताबिक E-D की जाँच में E-कॉमर्स कमपनियों में FDI निवेश्ट से जुड़ी गरबढ़ियां सामने आई। जाँच में मार्केट प्लेस के जरिये डिसकाउंट देने में गरबढ़ियों का खुलासा हुआ है। जाँच के बिजनस मॉडल और फंडिंग पर सरकार ने भी हाईकॉर्ट को रिपोर्ट सौपी है। फुटवेर असोसियेशन की आचिका पर दिली हाईकॉर्ट ने E-D को जाँच क्या देश दिये। मार्केट रगुलेटर सेवी के अधिकारियों से पूछताच करने के CBI के अधिकार को लेकर सेवी ने वरिष्ट वकीलों से राय मांगी है। इस बारे में 14 दिसंबल 2015 को सेवी एंप्रॉईज असोसियेशन की तरफ से सेवी चैर्मेन को एक चुठी लिखे गई। पिछले दो सालों के दौरान आलाग अलाग मामलों में सेवी के 70 अधिकारियों को कभी CBI और कभी आर्थिक अपराज शाखा के ओर से समन भेज कर उनसे पूछताच की गई है। एक्सचेंज के लिस्टिंग को लेकर CBI सेवी ने नए नियमों को मनजूरी दे दी है। सुक्रों के हवाले से खबर है कि ऐसी कंप्यों के शेयर लिस्टिट एक्सचेंज में ट्रेडिंग नहीं कर पाएंगे जिससे उनकी हिस्सेदारी पंदरा से ज्यादा होगी। इस नियम से सबसे ज़्यादा अजटका MCX में कोटेक महिंदरा के निवेश को लगेगा क्योंकि ये कोटेक की MCX में 15% हिस्सेदारी है। इसलिए MCX SX में कोटेक का शेयर ट्रेड नहीं हो सकेगा। एक जैनवरी से कॉल ड्रॉप पर कस्टमर्स को मिलने वाला हटजाना अब नहीं मिलेगा, दिडी हाईकॉट ने ट्रॉइ कास के इस फैसले पर रोख लगा दी है। रिलांस जियो ने अपने हर करमचारी को चार्ज सिंकार्ज जा रहे हैं। रिलांस कम्यूनिकेशन्स एरसल के साथ मोबाइल कारोबार का मरजर कर सकती है। शहरों में बढ़ते प्रदूशन को देखते वे टाटा मोटर्स में अपनी रणनीती बदल दी है। कम्यूनिक अब हाइब्रिड और एलेक्ट्रिक गाड़ियां बनाने पर अपना फोकस बढ़ाएगी। वही कम्यूनिक कम्यूनिक काम प्रदूशन वाली पेट्रोल डीजल वाली गाड़ियां बनाने पर काम करेगी। अमेरिका बे राश्पती पत के रिबॉब्लिकन दाविदार डॉनल्ड ट्रम्प ने इस बार सारी मर्यादयाएं तोड़ दी हैं। उन्हें डेमोक्रिट पार्टी से दाविदार हिलेरी क्लिंटन के लिए अप शब्दू का समाद किया। चीन में खराब होती एर क्वालिटी लोगों के लिए चिंता का सबब बना हुआ है। बीजिंग स्मॉग के चलते सुमवार और मंगलवार को रेट अलर्ट राजिस स्कूल कॉलेज कर रहे। चीन के क्यूपिंग शहर में इगवान के उपर बनी। उपर बनी सड़क के धस जाने से दो ट्रक फ़स कहें। गरीमत रहे कि हाद्शे में ट्रक चाला के बाल बाल बचा। ट्रक चाला के मताबिक इसने पहले ग्रमा का सुना फिर उसका ट्रक का पिछला हिस्सा सड़क के धासे वए हिस्से में जाते साथ तुल्की का दक्षिनपूर सीमय से लगे हिस्से में लोगों ने पुलिस की कारवाई और कर्फियो के फिलाब प्रदर्शन किया ब्राजील के साउ पाउलू शेहर में एक म्यूजियम में आग लग गई हाला कि अभी तक आग लगने की कारणों का पता नहीं लगा साइबेरिया में पुलिस में जब एक दुकान से चोरी के सूचना पर पहुची तो उन्हें बड़ा अजीब नजारा देखने को मिला चोर चट से दुकान में गुसने की कोशश कर रहा था और इसी बीच फस गया और अलाम बज उठा पुलिस से पहले चोर को निकाला फिलिपिन्स डेगूं की वाक्सीन की बिक्री को मंजूरी देने वाला पहला एशियाई देश्पन क्या है टबलो एचो के रिपॉर्ट के मुताविक हर साल 40 करोड लोग डेमू से पीरित होते हैं इसमें से दो तिहाई मरीजों की तादा देश्या से होते हैं पेरू के अजाक उचो में हुए भूसखलन में दो लोगों की मौत हो गई भूसखलन से हाईवे पर खड़े ट्रक पर मलबा अगेरा जिसमें दो लोगों की मौत हो गई अमेरिका के पश्चमी तट पर भैंकर तुफान से आमजन जीवन अस्पेस हो गया लोगों को बरबारी बारिश और तेज हवाओं से जूजना पढ़ रहा है रॉकेट को दुबारा सिम्माल करने की कोशिशों को उस वक्तिहां से काम्याबी हांसल भी जब अमेरिकी कमपनी स्पेस एक स्नेक मानव रहित रॉकेट को प्रत्वी पर सुरक्षित उतारा फ्लोरिडा में फॉलकन नाइन नाम का रॉकेट अपने लॉच पाड से करीब 10 किलोमेटर दूर उता नासा नहीं अपना अगला मार्स मिशन अंतरिक्षियान के सिस्मो मीटर में अर्लिक के चलते टाल दिया सिस्मो मीटर को फ्रेंच स्पेस एजिंसी ने तयार किया था इंटरनाशनल स्पेस स्टेशन से आस्ट्रोनोट्स टिम कोपारा, स्कॉट केली और टिम पेकी ने सभी को क्रिस्मिस और नए साल की शुप काम नाए दिए हालिवुट के मशूर आक्टर निकुलस केज, डानसौर के स्कल को अमेरिकी सरकार को वापस करेंगे ताकि उससे मंगोलिया को वापस किया जा सके डारेक्टर प्रकाश जा के फिल्म जै गंगाजल का ट्रेलर रिलीस इस फिल्मे प्रियाइंक का पहनी बात को इस ऑफिसर के रूर बे संजरीला बंसाली की फिल्म बाजराव मस्तानी ने सौ करोर का आकड़ा पार कर लिया फिल्मे सुमवार को दस करोर से ज़्यादा कमाए बॉलिवुद आक्टर सल्मान खान अपने भाई सोहिल खान के 46 वे जर्म दिन के मौके पर आटो में बैट कर घर जाते हुए देखे ले रन्मीर सिंग का कहना है कि उन्हें अपनी वेर्ल फिल्म दिपिका पादुकौन पर फूरा भरोसा है कि दिपिका कभी उन्हें दोखा नहीं देगी एकड़ा कपूर की आपकमिंग फिल्म क्या कूल है हम पार्ट फ्री पर हो सकती है कानूनी का रवाई बॉलिवुट की मिश्वूर निर्माता अंदर देशब सूरट बार जाते हैं जो कि पारिवारिक फिल्म में बनाने के लिए जाने जाते हैं जल्दे इस फिल्म पर दिल आक्षिन ले सकते हैं बॉलिवुट की रज्वो ने अपनी करियर में एक नई पारी की शुरुवात की है सुनाक्षि सिन्हा के डेब्यू सिंगल आज मूट इश्कोहॉलिक है का ट्रेलर रिलीस हो चुका है बॉलिवुट अक्टर शाहिद और उनकी पत्नी मीरा की शादी वली अरेंज हो लेकिन इतने कम समय में ही अभी से इन दोनों को कि आदते एक दूसरे से माच होने लगी है शाहिद कपूर को तो सेलफी लेने का शौक है लेकिन सबसे खास बात यह है कि मीरा भी अब पती शाहिद की इस आदत को फॉलो करने लगी है मीरा की इस आदत का जिक्र शाहिद कपूर ने एक इविंट के दौरान किया झाल